असलाम लेकुम एवरिवन वेलकम तुमार चानल फाइज अवसीम वेब डिजाइनिंग के लेक्षर नमर 19 मैं आप सभी लोग को वेलकम करती हूँ आज हम वेब डिजाइनिंग के इस लेक्षर में सीखेंगे कि कैसे आप अपने वेब पेज के ऊपर कोई भी बटन एड कर सकत है जब मैं इसको क्लिक कर रही हूँ तो यह बिलकुल बजन की तरह एक्ट कर रहा है जैसा कि आप डिफरेंट वेब साइट के ऊपर देखते होंगे आपको डिफरेंट टाइप के बटन देखने को मिलता है तो अगर आप इस टाइप पर कोई बटन अपने वेब पीज के ऊ लगाना चाहते हो तो वो कैसे लगाओगे उसकी कोजिंग कैसे करोगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं और चलते हैं अपने नौटपैट प्लस प्लस की तरफ लास्ट वीडियो में हमने यहां पर स्केप किया था और इसका आउटपुट हमाई पास देख लेते हैं किस टाइ ऐसा आया था ठीक है अब आज की इस वीडियो में आपको बटन एट करना सिखा रहे हूं तो चलिए हम इसी के नीचे अपने कोडिंग कर लेता है तो आप देख यहां पर आइधिंग आपको प्रॉपर ली नजर आ रहा होगा हमने क्या किया है हमने एक हैडिंग की है ठीक ह इसके वाद मैंने एक पारग्राफ एड्ट किया है ठीक है और बटन एक करने के लिए सिम्पल सा टैग आप यूज करते हो बटन का जब आप बटन टैग यूज करते हो तो वो आपकी सामने एक बटन टाइप शो हो जाता है किस तहां से चलिए देखते है रिसल्ड कैसा आत है आप देख सकते हैं यहां पर में पास html buttons के नाम से एक heading है एक हमारे पास paragraph है और साथ में यह button में पास आचुकर click me के नाम से इसी तरह से अगर मैं कोई और button add करना चाहूं तो मैं क्या करूँगी मैं same tag use करूँगी button का जब भी आपने button add करना है आपने button का tag use करना है ठीक है और उसके अंदर आप जो भी टेक्स दिखवाना चाहते हैं वह आप यहां पर add कर दें for example अब मैं चाहते हूं click me के बजाए यहां पर लिखा हो आए submit form mostly कि जब आपको यहां पर आपको इस टाइप के बटन देखने को मिलता है ठीक है यहां पर मैं BR का टैग लगा रही हूं क्यों क्योंकि मैं चाहते हूं थोड़ा इसके दम्यान gap आजा है वैसे यह हमारे पास button के लिए जरूरी नहीं है यह से first if मैंने gap देने के लिए यूज़ कर रही हूं इसको करते हैं यहां से safe दबाहर से चलते हैं ब्राउजर के उपर और refresh करके यहां पर मैं आपको दिखा हूं अब आप देख सकते हैं अब जो बटन आया है उसके अंदर में पास submit form लिखा हूँ है इसी तहां से आप अपने web page के अंद मिलेंगे नेक्स वीडियो में अपना ख्याल रखेगा मुझे दुआउं में आ जखेगा अलाहाफिस